आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। पहले तो मुझे कमेंट बॉक्स में गुरु ये बताओ कि आपकी बार किसकी सरकार, कौन सरकार बनाएगा, क्या कांग्रेस जीतेगी? वैसे तो इस बार यार हरियाणा इलेक्शन में जो हुआ है वो तो मतलब किसी ने सोचा ही नहीं था। अच्छा खासा जीतते जीतते हार गए। बीजेपी ने हार के भी जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। खैर बीजेपी तो जीत के भी जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। मतलब समझिए कि शुरुआत में तो रुझान आए तो यहाँ पे पटाखे बजने लगे कांग्रेस के ऑफिस में, लेकिन सब तो बात करेंगे कौन जीतेगा। मिनी महाभारत होने वाली है गुरु। क्यों? क्योंकि देखो वैसे तो जो इलेक्शन है वो अगले के अगले साल है, 2027 में है, अभी टाइम है, वक्त है अभी, लेकिन उसकी तैयारी अभी से शुरू हो गई है। मिनी महाभारत इसको बोला जा रहा है क्योंकि बाईपोल इलेक्शंस होने वाले हैं। 404 सीटों के साथ उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा आगे है, सबसे बड़ा राज्य। कौन कौन सी पार्टी है? बीजेपी, समाजवादी पार्टी, कांग्रेस और बहुजन। लेकिन बड़ी पार्टी बीजेपी या समाजवादी है, अखिलेश यादव या फिर योगी आदित्यनाथ। तो एक 2027 से पहले लिटमस टेस्ट हमको देखने को मिलेगा। वैसे महाराष्ट्र और झारखंड में तो अभी इलेक्शन होने वाले हैं, है ना? तो ये चीज है। अब आपको पता है कि जहां पिछली बार लोकसभा इलेक्शन में 80 में से बासठ सीटें सीटें UP को गई, 2024 इस बार 400 पार सिर्फ और सिर्फ 33 सीटों पर सिमट गए। इसका मैंने पूरा एनालिसिस किया था और क्यों हुआ था। अखिलेश यादव का जो टिकट वितरण है अयोध्या सीट तक नहीं बचा पाई, ये चीज है। लल्लू सिंह हार गए। तो ये जो बाईपोल्स है इंपॉर्टेंट है। और यहां पे सपा को 5 से 37 की बढ़त, जहां पिछले लोकसभा इलेक्शन में 5, इस बार 37। तो लिटमस टेस्ट तो है भाई। कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस की तो सीटें कम रही हैं, 4 से 5 सीटों पे ही वो अटकी। लेकिन और बहुजन समाजवादी पार्टी का जिस तरीके से फॉल हुआ है उतना किसी उतनी तेजी से किसी का नहीं। जो मायावती जो थे, जो एक तरीके से सीएम भी रही और किंग मेकर रही, किंग मेकर रही भाई 2007 से लेकर 2012 तक UP की सीएम किंग मेकर रही कई बार। लेकिन उसके बाद बसपा जब से सीएम हटी <coughs> मतलब अब तो यहाँ पे चंद्रशेखर रावण उन्होंने लैमलाइट ले ली है, आजाद समाज पार्टी बेसिकली बहुत टफ कंपटीशन है और बाकी छोटी मोटी पार्टी है। लेकिन मेन यहाँ पे जो मुकाबला रहने वाला है वो बीजेपी और समाजवादी पार्टी में ही रहने वाला है, राइट। तो अपॉर्चुनिटी तो वैसे सबके पास है। बैटल ग्राउंड्स की अगर बात करते हैं तो यहां पे जो बीजेपी का कंटेस्ट है वो 8 सीट पे आप देख सकते हो, करहल, मिल्कीपुर, कुंदरकी, खैर, गाजियाबाद, मीरापुर, फूलपुर, शीशा मऊ, इस पे कंटेस्ट कर रही है। 2022 के जो असेंबली पोल्स हुए थे यहां पे खाली 3 जीती थी, खैर, गाजियाबाद, फूलपुर, बाकी निषाद पार्टी ने मझावन जीती। वैसे बता दूं कि निषाद पार्टी भी बीजेपी की ही एलाई है। सपा की बात करें तो ये 8 सीटों में से 5 सपा ने जीती थी। मिल्कीपुर हो गया, कुंडारकी हो गया, कटेरी हो गया, शीशा मऊ हो गया।
शीशा मऊ अभी वेकेंट है क्योंकि जो एमएलए हैं एसपी सपा के इरफान सोलंकी, उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। राष्ट्रीय लोकदल की बात करें तो चंदन चौहान ने मीरापुर जीती 2022 में, बट इसको वेकेट कर दी क्योंकि वो बिजनौर से लोकसभा में एमपी चुन के आ गए। तो अभी ज्यादातर सीटें जो हैं, जो आठ सीटों पे बाईपोल्स होने, वो वेकेंट है। यही होता है ना वेकेंट मतलब बाईपोल्स का मतलब ये होता है कि सीट पहले थी, फिर या तो डिस्क्वालीफाई हो गया एमएलए जो है, या फिर वो एमपी बन गया, तो आपको एमएलए छोड़ना पड़ेगा वो सीट, तो फिर वो खाली हो जाती है, उस पर इलेक्शन होता है। करहल कुंडारी जो है, they are considered SP stronghold, Sapa stronghold. और बाकी देखेंगे क्या होता है। हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट की अगर बात करते हैं तो बढ़िया रहा है। करहल जो है वो 1985 से समाजवादी पार्टी का एक स्ट्रांग होल्ड रहा है, तगड़े से 1985 से। कुंडारकी जो है वो बर्क फैमिली जो कि सपा से ही एफिलिएटेड है, उनका स्ट्रांग होल्ड, और इसीलिए सीट सपा को गई। मिल्कीपुर का भी यही रहा है। अवधेश प्रसाद भाई इस बार कमाल कर दिया, इलेक्टोरल हिस्ट्री इनकी रही है। लालजी वर्मा कटेरी से उन्होंने जो है वो रिजाइन किया, मतलब एक तरीके से रेजिग्नेशन। अतुल गर्ग बीजेपी गाजियाबाद से और अनूप प्रधान वाल्मीकि बीजेपी खैर से। विनोद कुमार बीन निषाद पार्टी, उन्होंने मझावन सीट से, क्योंकि लोकसभा में जीत के ये सब। तो अब योगी आदित्यनाथ के लिए बड़ा टेस्ट है। चौदह जुलाई को मीटिंग होती है। हम सबको पता है योगी आदित्यनाथ को हटाने की तैयारी थी, बहुत दिक्कतें थी। केशव प्रसाद मौर्य और योगी आदित्यनाथ के बीच जो तलखियां थी वो सामने आ गई थी। ये तो आरएसएस ने सही वक्त पे इंटरवीन किया। और 2027 में योगी आदित्यनाथ बनेंगे नहीं बनेंगे, इस पे भी बड़ा प्रश्न चिन्ह है। योगी आदित्यनाथ, केशव प्रसाद मौर्य ने बोला पार्टी सबसे बड़ी है। योगी आदित्यनाथ ने बोला कि जो हम अहम में आए, जो हम ओवर कॉन्फिडेंस में आए, वो हमको लेट हुआ। योगी आदित्यनाथ ने 30 कैंडिडेट्स की लिस्ट दी थी, बट उसको अप्रूव नहीं किया आला कमान ने, और उसका नतीजा ये रहा कि बीजेपी हारी यहाँ पे, अच्छा खासा लॉस हुआ। इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स लगी है, जैसे state BJP chief Bhupendra Chaudhary और जनरल सेक्रेटरी धर्मपाल सिंह, इनको न्यू दिल्ली बुलाया गया डिस्कशन के लिए। योगी आदित्यनाथ भी पार्टी लीडर से मिले, दिक्कतें रही है, लेकिन इन सबको साइड में रखते हुए योगी ने बोला कि बस प्रिपरेशन आगे जो है वो बढ़ाते। तो अभी तो टॉप लीडरशिप में योगी आदित्यनाथ हैं और जो डेप्यूटी सीएम है वो, उनको दो दो सीट मिली है। अब वही है कि देखते हैं, क्लोज मॉनिटरिंग की जाएगी। बाकी इन कंस्टिट्यूएंसी में भी योगी आदित्यनाथ एक्टिवली एंगेज्ड है, लगातार यहाँ पे विजिट कर रहे हैं, जॉब फेयर्स लगा रहे हैं, डेवलपमेंटल स्कीम्स जो है वो लॉन्च कर रहे हैं। मिल्कीपुर में देखना होगा, अगर मिल्कीपुर में यहाँ पे जीतती है तो बीजेपी का स्ट्रांग होल्ड है, और अगर जो देखिए सिंपल सी बात है, टेस्ट कैसे है, आठ सीटों में से जहां जैसे पांच पे सपा का होल्ड है, सब पांच में से दो तीन भी अगर बीजेपी को आ गई तो इसका मतलब लहर तो बीजेपी की है, और अगर जो बाकी सीट है ये सीट रिटेन कर लग, कर लेगा अखिलेश यादव और बाकी बीजेपी की सीट भी वो रिटेन कर ले गए, समझ लो किसकी किसकी यहां पे फिर लहर है, है ना।
तो ये चीज है। पन्ना प्रमुख बीजेपी ने इसको रीएक्टिवेट किया है। बूथ लेवल कमिटीज सारी दस सीटों पे इन्होंने एक्टिवेट किया है। ये हिसाब किताब है। मेन चैलेंजर कौन है? समाजवादी पार्टी, जैसा कि हमने बताया। अखिलेश यादव लगातार काम कर रहे हैं, जो की वर्कर्स हैं वो लगातार काम कर रहे हैं। अखिलेश यादव अपनी मेहनत के लिए भाई जाने जाते हैं, जो भी हो। शिवपाल यादव जो है वो कटेहरी से लीड करेंगे। अंबेडकर नगर से लालजी वर्मा की बेटी, एमपी लालजी वर्मा की बेटी, वो शायद कंटेस्ट करेंगी। अवधेश प्रसाद, ठीक है, जो कि मिल्कीपुर के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो। इंद्रजीत सरोज वो फूलपुर को, और उनके जो राजेंद्र कुमार है वो गोहाना। विजेंद्र सिंह वो खैर, आलोक तिवारी गाजियाबाद। तो ये सिपाही हैं जो लगा दिए गए हैं। और कुंडरकी कढ़ेल अखिलेश के कजन तेज प्रताप यादव ये कंटेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। गाजियाबाद और खैर सारी दस सीटों पे यहां पे फोकस किया जा रहा है। सीनियर लीडर्स की अगर बात करते हैं तो उदयवीर सिंह, उन्होंने जैसे party is addressing the feedback from district units to identify and rectify weakness. Simple सी बात है कि भाई पहले सारी सीटों में आकलन करो क्या प्रॉब्लम्स है, फीडबैक लो क्या दिक्कत है। भाई सबसे बेस्ट तरीका इलेक्शन जीतने का यही है कि आप स्ट्रैटेजी बनाइए, उसके बाद जो कार्यकर्ता है वो जाए एक एक जगह से आपको प्रॉब्लम क्या है और उन्हीं प्रॉब्लम का सोल्यूशन दो आप। सोल्यूशन इन द सेंस कि चुनाव में दो, चुनाव जब हो जाते हैं उसके बाद तो खैर जो लोग हैं वो कहते हैं कि हमको मिला ही क्या है, बस वही वादे, झूठे वादे, ये चीज है। तो प्रिपरेशन जबरदस्त है। कांग्रेस की जहां तक बात है तो कांग्रेस के साथ समाजवादी पार्टी लड़ेगी। अभी हालांकि फाइनलाइज नहीं हुआ है, लेकिन जब यहां पे इंडिया अलायंस में अगर सपा है तो कांग्रेस में भी देखिए, अब वैसे तो क्या कहते हैं कि मुसीबत में तो आपको आना ही पड़ेगा साथ में, लेकिन अभी तो फिलहाल बीजेपी अकेले दम पे उसकी सरकार है। 2027 के इलेक्शंस क्रूशियल होने वाले हैं। स्टेट लीडर जो है वो पांच सीट को टारगेट करेंगे। संविधान बचाओ सम्मेलन होगा। अब मुझे लगता है शायद संविधान बचाओ इस समय इतना रिलेवेंट नहीं रहेगा, लेकिन फिर भी जो बीजेपी नेताओं ने बड़बोलापन दिखाया था लोकसभा के चुनाव में, वो उनको भारी पड़ गया था। दोबारा से शायद ऐसा होगा, पता नहीं। बहुजन समाजवादी पार्टी ने अपने दस में से सात सीटों पे अपने इंचार्जेज जो है वो रख लिए हैं, ठीक है। तो इसमें आकाश आनंद जो है वो मायावती के भतीजे हैं, स्टेट बसपा चीफ विश्वनाथ पाल, ये सब। और बाकी जाटव वोट को रिक्लेम करने के लिए ऑन ग्राउंड वर्कर्स बसपा के आएंगे, क्योंकि अभी नौ अक्टूबर को डेथ एनिवर्सरी है काशीराम जयंती की, का, सॉरी काशीराम की, जिन्होंने बसपा को बनाया। तो देखना दिलचस्प होगा गुरु कि किसका डंका बजता है। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you so much.